कभी सामने वाले की इज्जत के खातिर, कभी उनकी उम्र को देखकर, कभी अपने स्वयं के संस्कारों की वजह से, और कौन पंगा मोल ले, कभी कभी यह सोचकर भी आप चुप रहे। बुरा तो बहुत लगा, पर वो बुरा न मान जाए इसलिए आप उनको बताकर या जताकर टोक नहीं पाए, रोक नहीं पाए। पर आपकी चुप्पी को उन्होंने कमजोरी समझा और बड़ी बदतमीजी और बेशर्मी के साथ कभी बस में, कभी रेल में, कभी सभाओं में, यहाँ तक कि आपके घरों में भी आपके सामने ही वो बीड़ी पीते रहे, सिगरेट फूंकते रहे, गुटखे की गंदगी और पान का पीक थूकते रहे। बहुत हुआ, बस बहुत हुआ। अब बेशर्मी दिखाने की बारी हमारी है। उनको बताए और जताए कि सार्वजनिक जगहों पर यह करना हमें बुरा लगता है। आपके बताने से शायद या इस कोशिश से तत्काल फर्क न पड़े, पर वो आपकी चुप्पी से तो कहीं बेहतर है ना, क्योंकि वो आपकी चुप्पी को आपकी मौन स्वीकृति समझते हैं। जब वे आपकी इज्जत का ख्याल न करके बड़ी बेशर्मी के साथ आपके सामने ही नशा करते हैं, तो आप भी थोड़ी बेशर्मी पर उतर आइए ना। अगर वो आपसे लड़ने पर उतारू हो जाए तो उनसे कहिए कि हिम्मत है तो इस नशे से लड़ो, पहले इसे छोड़कर दिखाओ, बाद में होशियारी दिखाना। बताइए उनको कि अगर भगवान की दी हुई ज़िंदगी की इज्जत आप खुद नहीं करते हैं तो आप हमसे अपने लिए इज्जत की उम्मीद क्यों करते हैं। एक ऐड आता है कि कुछ अच्छा करते हैं तो दाग अच्छे हैं। इसी तरह आपकी इस कोशिश से या आपकी इस बेशर्मी से कुछ अच्छा होता है तो आपके द्वारा दिखाई जाने वाली ये बेशर्मी अच्छी है। अब आप बेशर्मी पर उतर ही आइए। आपके सामने उनका नशा करना आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो उनको बताइए और उन्हें महसूस करवाइए। आपकी ये कोशिश ज़रूर रंग लाएगी।